नमस्कार आप देख रहे हैं सीधी बात और आज मेरे खास महमान है स्वामी रामदिफ स्वागत है आपका प्रणाम राहूल भाई सब मेरे बैंक अकाउंट का नंबर में आपको देने को तैयरू 15 लाग रुपए कब देने पहले यह बत लिए कब आएंगे 15 लाग रुपए मैं तो असब दे जादा दिलाने कोशिश करोंगा फंदरे लाग तो देला हिए देखो यह तो बाहर वाले आप यह सोलाह क्रोड़ पर गया तो नो सोलाह करो पर तो यहीं दमा है ने तो मैं तो देशी कालाधन और विदेशी काला राहूं स्वामी जी जुनाव से पहले आपका इंटर्व्यू किया सीधी बात के मंच पर आप पैठे आपने कहा है कि मोदी जी को वोट दीजे सौ दिन के अंदर सब के बैंक अकाउंट में पंद्रालाग राको पाहेंगे सर छे महीने से जादा हो गए मैं तो सुभे जग के उस से भी कहा और आज कह रहा हुं मॉधी जी का वी ट्रेकर रिकोर्ड यह जो उस वेक्ति ने चुन ले कहा है वो execute पहले आपने कहा कि फलाना फलाना अमाउंट काले धन का बहार है। आपने कोच आंकरा दिया। अब आगद आंकरा ती हर बार जो शुन्हीत हैं को बढ़ते चले गए। अब पियम कहता है कि कि तो पता ही नहीं देखो टैक्स सिस्ट नेट वरक है और तमाम दूसरी ट्रांस्परिश्ट इंटरनेशनल है और तमाम जो है कि आपको कரो आपको कैसे वालूं ये बाता है पीम कहते हैं उन्हें नहीं मालोम स् gusta आपको आपको जो अंकडे बता रहा हूं आपको मालूम है काला धन कितना है तो पीम को कैसे नहीं मालूम पीम को चुनाफ से पहले मालूम था अब कहते हूं को मालूम नहीं देखिए पीम मोदी ने योग और अध्यात्म को जहां उसको कोई नाम लेने के लिए हिंदुस्तान का प्रधान मंते तयार नहीं था विश्व के सब्चे बड़ी मन से उस बात को कहा और अंतराश्टी योग दिवस की रूप में 177 देशों का समर्थन लिया उस प्रस्ताव के उपर उ आप ने कहा तब 15 लाग रुपे आएंगे आज भी जब साथ महीने हो गए सरकार को क्या स्वामी रामदेवे कहने को तईयार है कि 15 लाग रुपे आएंगे मुझे पूरा भरोश सा है कि साई 2015 में मामला सुरू हो जाना चाहिए क्या शुरू हो जाएगा आना सुरू हो आपके 15 लाग रुपे आपके पंदरा थे आपका ज्यादा बड़ा वादा था बाकियों गा तो तीन ही लाग दिलवा दीजे लोगों को देख रहे दर्शक बड़े रुची से कि तीन लाग रुपे कमाएंगे उन्होंने का कि चुनाव में कहने के लिए को यह थोड़ी मा आपको मैं अमित सहाँ जी के वारे में वा गात कहता हूँ व व्यक्ति बीवा और धालो से हिसो को ओ tiefरे ili दीजे मा मणते कि कब्रें मत वह कमाने के लिए लिए रखी उनका ओन्सरा बूलता है और पता नहीं क्या सोसरा होगा मैं हमेशे देखो उस विक्ति के भीतर एक इसोस है कि मेरे पास में जो क्षमता में देश के लिए कैसे उसको उप्योग करो तो यह आदने मोदी जी और अमित सा एक पहले बार हिंदुसान की राजनीती में सब्सक्राइब तो आया ह किस बात का दर है किसका डर है क्यों नहीं बता रहें फिर सभाई शिविर किये और आज भी मेरा संकल्प अखंड है अडिक है अब मिलेगा पुरधान मंतरी मने के बाद भी मिला हूँ फौन पर भी बात होती है अभीवी बात हुई है? मैंने पुर्सा कैसे है मोधी जी, पोल पहले जैसा हूँ, स्वामी जी उस वाक्ति में गभुद्राव निय थोत अगृती है, बीदें yeah, kami rejectariоде हल memorized क्यों आ हुट za bakतने के वाट में डीरा सब कुखे हैं? और यान और यान बारी करेगी पार्टी कब करेगी किसका इंतजार मैं तो करूँ 2015 का इंतजार करूँ डबल टैक्सेशन अवाइड़न्स ट्रीटी है एक हमारा इंकम टैक्स करार है अब इतने बड़े बड़े वकील बैटे है मोधी तोड़ी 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 आपको एकॉनोमिक्स पर आप आप मेरा सुन लिए साल सुन लिए फर जाब दिए कि जेटली साब इतने बड़े इतने विद्वान वकील है क्या ये डबल टैक्सेशन अवाइड़न्स ट्रीटी नाम की कोई ट्रीटी है उनको पहले से नहीं वालू था देखिए तीन-चार बड़े काप करने पड़ेंगे ब् माहस में है जाए वो जाए दुबई में है जाए और सिंगापूर में कहीं पर भी दुनिया के किसी भी कंट्री में ब्लैक मनी है तो उसके दिक्गत क्या होती है कि वहाँ नाम तो होते हैं लेकिन बता के नहीं देते तो एकोनोमिक ट्रांसफरेंसी के लिए अभी जाए पूरी दुनिया के करीब करीब आधी अर्थ वरसा पर इनुनों कभजा किया है चुनाफ से पहले आपने ब्लैक मनी ब्लैक मनी का डोल पीटा पहले जब चुनाफ से पहले बात होती तो पांच साल तक मैने राम लिला मेधान से लेकर की पुरे हिंदस्तान में इसके लिए मयिने दिंजम्ने कायम है आप तो कायम है सरकार कायम है की नальной पैसा लाईगी की नहीं कि इस पर स्था की आज़ मैं और मैं शुनाफ पहले आप से बारशीत कर दाओं रहा के बोलते थे स्ष्वा मिरम द्यूद ये मुश्किल इस की सीधी बात मिली आप आप तो माइट से भागते हैं कि लोग पुचे के पैसा काई पैसा यह तो डिक्कात हुए आपना प्रसेप्शन ठीक कुराब तो कपाल बात है लोलो मिलोम किया तरो तो आपको भी तो मेरी मतलब जो साफ गोई है मेरी मेरी बीवा की है आप फ़केर आप यू हूँ पुछते अपसे स्वामी जी पंदरालाग रुपे घू एसा देखो मेरे लिए इंडिया शाइनिंग मेरे लिए देश के सभा सो कोड़ लोग है और इस भारत को दिपया बनाना इसको अध्यात्मिक आर्थिक महाशक्ति बनाना ही मैरा सपना है इंचा कहते लोगों से आप केहए दे कब सब्सक्राइब कर दो हजार दो हजार पंदरह द्वार खुल गया शोटा जोटा बड़ा दो अधर घर अधर दोगे देखो जह कोई का कोई काम होता है उसमें प्रॉसिचर होता है हम लोग जो अनकाली बात करते हैं तो एक दम से ऐसे करने लगते हैं अब या जब विपक्ष में थी पार्टी तब नहीं समझ में आ रहा था प्रोसीजर मैं उसमें प्रोसीजर को फोलो करने के लिए पूरी तरह से पतिपत है आप देख रहे हैं सेधे बात स्वामी लुए ही थी किया स्वामी रामदेव कि भी इस पीजेपी के सरकार में कुछ उसी दॉरा की एक हैसियत बन रही है श्यूश बनाने करीमने कुछ नहीं देश कि मेरे देश्मास्य की हैसियत बने और आज मोदी जी की पुरूराció मूदर बनने से हिंदूस्तान के भारती वें पूरी दुनिया में उनको इक गोरों मिला अरुन शौरी ने अभी बयान दिया उन्होंने कहा कि खाने पकने की और तालियों जो प्लेटों की आवास तो बहुत देर से आ रही है खाना नहीं आ रहा कि मतलब घोल तो बहुत पिट लिया आवास तो बहुत हो गई एक खाना कब सपाथ उसको कि भूल कैना चाहते हैं मुद्ध睾, जाई मजब मत्पंथ नहीं है उनका देश में से अभ्हाव कैसे दूर हो इसके लियो चयहें मैंदिर की बात तो पर आपने नाम सुनाएं साधवी जोती का योगी आधित्त चनात का साक्षी महाराज का बीजेपी के सांसद ही है किस तरहां के बैयान दरूस पर आपके बैयान बाजे से आधरे मोदी जी भी दुखी है इसलिए उनुने संसद में भी बोला और व्यक्तिक अतरूप से भी इस बात को अनुभव कर रहे हैं मैं इस बात को साफजनिक तोर पर भी क कहने करें तैयार हों कि उनके मंत्रियों के कुछ बयानों से जरूर भगवावस्तर पहना हुआ है ना खास्तोर से वो लोग इस तरह के बयान दे रहे हैं सारे योगी आधित तिनाथ साधवी जोती साक्षी माहराज मतलब जितना आपने भगवावस्तर पहना उतना भड़क इस तरह की कोई गरत बयान बाजी ने होगी से इंटरनेशनल लेवल पर भी चवी गड़बड होती को कि मोधी जी के दो ही मुत्ते हैं सुसासन और विकास बड़ी उपलबधी प्रदार मंतरी की रही है वो यह कि एक अंतराष्ट्री योगा दिन होगा जो कि एक बड़ी ब दिन मना जाता है तो इसके उपर भी एक सोच आली से खूशोफ्स लोग आप ने मोधी ने शाथमे योगा किया है क्यों नी किया है सिखाय आपने जगिए यह सब बाते ला कि मैंने क्या किया है ने मैं पूंछ आँ मैं धी रूची जानने में देख आप अप अच्शा कि मोदी जी एक योगी भी है एक कर्म योगी भी है एक ज sound योगी भी के और एक भक्ती योगी भी ज्यान कर्म और भक्ती हमारे यू की मुफ करते को पूछटे को लेब मैं पूछ रहा हूं कि आप इतने बड़े योग गुरू है जब आपने उनका स्टाइल देखा पॉस्चर देखा आप हमेशा सिखाते हैं लोगों को बताते हैं बहतर करते हैं क्या बता है देखे व्यक्ति का तोर पर बदी जी का चीवन बहुत ही सयम पोना है सुचिता पोना हैं और मुझे तो ऐसा लगता है जवानों को भी उनसे प्रेणा लेने की जोड़त है आप जैसे बहुत जवान है जो ले रहे हैं नहीं पर यह बताएं चली योगा पर तो फोकस हो आपको लगता है कि आयुवेद पर भी इस तरीक से फोकस करना चीव मुदी देखे आई प पर आते ही पहले जो स्वास्ति मंत्रा ले था नो मैं बोलता था है इन्होंने आयुश का मंत्रा ले बना है उसके ओपर बजट भी आगे देंगे और योग और आयुवेद पर आगे नो संधान का भी काम होना बहुत जरूरी है क्योंकि योग मातरिक व्यायम तो नहीं तो योग एक संपुन चिकेट सब इजयान है सो लाग और पर पचास लाग कोड़ करीब दबाओं यो पचास लाग कोड़ करीब ऐसे ही जो है यह तमाम तरह के विटामी सनी में सो लाग कोड़ पर खर्च हो रहा है सर आप जो आंकडे ले ना बड़े ख्याल से ले यह आंकडे यह तो आना है सभी के अपने बोला अकाउंट में यह तो बताओं गा कितना लेके मोदी जी के राज में योग के अच्छे दिन आए हैं भारतिय संस्कृति के अच्छे दिन आएंगे अच्छे दिन तब आएंगे जब स्षाड़क पर चलता आम आदमी मानेगा कि उसकी जि अच्छे